हेलो और वेलकम बैक वांस अगेन इन अनदर सेशन ओफ पार्टनर्शिप अकाउंटिंग पॉर्म में भी पता हैं लाइक दी वैलेशन एकाउंट बनाना दी वैलेशन के प्रॉफिट या लॉस को एड़जस्ट करना कोई अक्युमिलेटेड प्रॉफिट या लॉस को एड़जस्ट करना so all that stuff हमें बहुत ही अच्छे तरीके से clear है हमारे पास जो एक नया concept death of the partner के case में था वो नया आया था कि किस तरह से profit की calculation की जाती है क्यों क्योंकि death किसी भी partner की कभी भी हो सकती है तो in between of the session अगर किसी partner की death हो जाती है तो उसकी death तक के time period के हिसाब से हमें profit calculate करना पड़ता है वो time period वाला जो मैंने अभी अभी concept आपको बूला वो on time basis के accordingly cover किया जाता था ठीक है और बिलकुल इसी तरीके से मैंने आपको hint भी दिया था कि एक second basis और होता है calculation of profit का in case of the death of a partner वो था on sales basis तो हमने अभी तक time basis के हिसाब से एक theoretical concept पड़ा था फिर मैंने आपको एक छोटा सा practical question लेकर सिरफ profit कितना calculate होगा ये बात आपको समझाई थी मुझे उमीद है कि यहां तक का जो जितना भी हमारा ये session था वो आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा अब आज हम start करेंगे कि अगर हम on the basis of time calculate करते हैं कि profit कितना होगा एक deceased partner का तो उसकी अगर हमें accounting treatment अगर देने की जुरत पड़े because accounts है हर एक transaction को record किया जाता है तो इसलिए देखते हैं कि इसकी recording किस तरह से होगी इसको accounting treatment कौन सी दी जाएगी after calculating the proportionate profit share of the deceased partner following journal entries are past जब एक deceased partner का profit का share निकाल लिया जाता है चाहे हम on the time basis ही अगर बात करें वैसे तो ये मैं एक और clear कर दूँ वैसे तो ये जो journal entries में आपको बता रही हैं ये मैं on the basis of time भी नहीं लिखूंगी क्योंकि ये दूनों के case में apply होंगी ये sales के case में भी apply होंगी ये time basis के case में भी apply होंगी सिरफ sales basis और time basis का main मकसद ये है कि calculation पे फरक पड़ेगा accounting treatment यही रहेगी तो हम simple सी बात करते हैं कि अगर हमने journal entries पास करनी हो profit को adjust करने वाली तो वो क्या होंगी सबसे पहला है हमारे पास case 1 देखिए जब नए partners यह यूँ कहेंगे कि जो partners बच गए नए partnership firm बन जाती है जब पुराने वाली firm dissolute हो जाती है जब भी कोई नया partner आता है तो firm dissolute होती है जब कोई partner retire होता है तो firm dissolute होती है तो बिलकुल इसी तरीके से अब भी partnership firm जो है वो dissolute हो जाएगी क्योंकि death of a partner हो गया है तो इसलिए जो remaining partners है जब उन remaining partners की profit sharing ratio में कोई change हमें नहीं वता रखा तो उस case में जो journal entry होगी देखो वो कुछ इस तरह की होगी profit and loss suspense account debit मतलब एक fictitious asset खूल दी जाएगी profit and loss का एक तरीके से जैसे हम कहते है न debit balance है तो यहाँ पर एक suspense account open कर दिया जाएगा और credit किसे किया जाएगा क्योंकि हमने deceased partner को उसका share of profit देना है मतलब उसे मिलना है और मिलने वाली चीज partners के capital या current account में credit की जाती है तो कुछ इस तरहा की journal entry आएगी मतलब जो remaining partners है अगर उनकी profit sharing ratio चेंज नहीं हो रही है तो उन्हें इस adjustment में involve भी नहीं किया जाएगा simple सी बात ठीक है तो उस case में होगा क्या profit and loss suspense account debit to deceased partner's capital account या current account ये accounting treatment दे दी जाएगी ये एक journal entry pass कर दी जाएगी ये disease partner में share add हो जाएगा ये profit and loss suspense account balance sheet में appear हो जाएगा debit balance है तो ये asset side पर आ जाएगा वैसे हमें इस तरीके का कोई concept आने वाला नहीं है अभी तक तो फिलाल अगर lengthy question में मिलेगा हम हमें इस तरह का अगर कोई question मिलता है तो हम जरूर उसे attempt कर कर देखेंगे then है case second अब देखो इसमें तो था कि कोई change नहीं है लेकिन अगर partners की profit sharing ratio कौनसे partners की remaining partners की अगर profit sharing ratio change हो जाती है अब देखो जब change हो गई तो हम क्या calculate करेंगे हम gains calculate करेंगे कि कहीं कोई gain या sacrifice remaining partners का निकल रहा है कि नहीं निकल रहा है अगर निकल रहा है तो फिर से same वही rule कहूंगी मैं gaining to sacrificing वाला concept follow करना है मतलब कुछ इस तरह से journal entry होगी existing partners capital account या अगर fixed capital है तो current account debit to deceased partners capital या current account ये क्या है ये उस profit share की adjustment है जो हमने deceased partner का निकाला है share उसके basis पर ये journal entry पास की जाएगी और जो existing partners होंगे उन में ये adjustment according to their gaining ratio की जाएगी तो मुझे उमीद है कि यहां तक का theoretical concept आपको समझ में आ गया अब देखो हम इसी theoretical concept को आज सिरफ on the time basis वाले questions attempt करकर फिर practically समझेंगे और better तरीके से ताकि आपको ये journal entries याद भी हो जाएं तो देखो अगर आपको याद हो तो मैंने हमारे last session में question number 58 का आपको profit calculate करकर बताया था और वो profit कितना आया था वो profit 7500 आया था let me show you एक बार जल्दी से देख लेते हैं कि किस तरह से वो 7500 रूपीज आया था पहले question readout करते हैं फिर जल्दी से उसका answer देखते हैं देखें ये question number 58 था जिसे हम last video में redoubt करकर हमने समझ भी लिया था आपको ticks भी लगी हुई दिख रही हैं इसमें तीन partners थे जिसमें से B डाय हो गया था और B का जो share of profit था वो हमें बता रखा था कि till his date of death हमने calculate करना था average basis पर कितने सालों की average profits हमने लेनी थी 3 years की जो की हमें दे रखी थी 40,000, 50,000 and 72,000 तो बहुत ही आसानी से average निकल जाएगी तीनों को add करकर 3 से divide करकर अब आपको ये समझाया गया था कि ये जो profit निकलेगा वो सभी partners के share के accordingly निकलेगा plus निकलेगा भी कितना देखो ये yearly basis के profits हैं तो जब हमने average निकाली तो वो भी तो per year के इसाब से निकली न तो हमें क्या करना पड़ेगा हमें days की या months की adjustment भी करनी पड़ेगी क्योंकि हमने till his date of death निकालना है share फिर उसके बाद हमें उसका exclusive share भी निकालना पड़ेगा तो हमने ये calculation की थी जल्दी से देख लेते हैं और देखो अब ध्यान से next question भी read out करो साथ में मतलब इसी question का next part read out करो past the necessary journal entry for the remaining for the same sorry assuming there is no change in the profit sharing ratio of ANC मैंने आपको क्या समझा है अभी अभी कि जब पुराने partners मतलब जो remaining है जब A और C जो remain रह गए थे जो exist कर रहे थे उनकी profit sharing ratio में कोई change ना हो तो हम किस तरह से journal entry करते हैं हम journal entry करते हैं profit and loss suspense account debit to deceased partners capital account तो देखो आपको hint में answer में hint दे भी रखा है कि यही बता रखा है यही journal entry की हुई है बिलकुल इसी तरीके से देखेंगे कि जब नई profit sharing ratio हमें A और C के accordingly 7 ratio 5 दी हुई है तो journal entry किस तरह से होगी तो देखें यह इसका छोटा सा वो solution था जिसमें हमने profit calculate किया था भी डाय हुआ था यह देखो average profit निकाल लिये थे फिर उसके बाद हमने profits जो हैं वो April, May, June, July and August क्योंकि 31st August को उसकी death हुई है तो 5 months के accordingly profit निकाल लिया यह profit तीनों का निकला है A का भी B का भी और C का भी तो हमने सिरफ B का share निकाल लिया जो कि हमारे पास 7500 आया था अब देखिए अब इस 7500 से जो मैंने अभी अभी आपको एक journal entry बताई है तो वो pass की जाएगी profit and loss suspense account debit to B's capital account this is for the share of profit जो की B की death के case में B की capital account में credit किया गया है till his date of death 7500, 7500 I am repeating again मैं आपको समझाने के लिए इस तरह से shortcut में ये questions attempt कर रही हूँ लेकिन आपने जब इसे solve करना है तो kindly कोशिश कीजिए कि जस तरहां से plus one में आपने journal entries का परफॉर्मा सीखा है वो date, particulars, ledger folio, amount, amount या debit credit के इसाब से बिल्कुल उसी तरीके से आप line up करकर फिर उसके बाद journal entries show करोगे अब देखो अगर हम case second की बात करें तो हमें पता है कि A, B और C की हमें कोई ratio नहीं बता रखी थी तभी तो हमने 225 00 जो profit निकला था उसका one third करकर B का share निकाला था न बिल्कुल इसी तरीके से रिखो A, B और C की जो old ratio है वो one third, one third, one third यानि की one ratio, one ratio, one थी हमें new ratio किसकी बता रखी है देखो B तो है ही नहीं है तो मैंने cross लगा दिया B की जगा पे 7 ratio 5 हमें A और C की ratio बता रखी थी, अब अगर मैं gaining ratio calculate करूँ, gaining ratio का formula लगा कर क्योंकि मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ ये पहली वीडियो में कि जब death का case है या retirement का case है तो preference हमने gaining ratio को देनी है, तो हम gaining ratio बाला formula यूज करेंगे जो की new minus old होता है देखो आपको देखने पर भी पता चल रहा है, new minus old मैं बार बार repeat नहीं कर रही हूँ ताकि time save हो हमारा अब इससे solve करेंगे तो हमें पता चल जाएगा, positive में answer आएगा तो हमें पता चल रहा है कि gain है अगर negative में आ जाता है by chance तो that will be a sacrifice तो अब हमारी जो gaining ratio है वो 3 ratio 1 निकल रही है, अब देखते हैं कि हमारी journal entry क्या होगी अब भी देखो बिल्कुल वही simple सा एक concept याद रखो दिमाग में, gaining to sacrificing जो चला गया, जिसकी death हो गई, उसका sacrifice हो गया न, कि अब वो आगे कोई भी profit या कुछ भी share नहीं कर पाएगा तो इसलिए उसे हम credit करेंगे और दोनों gain करने वाले partners को as per their shares, gaining shares हम जो 7500 की amount निकली थी, उसे 3 4th और 1 4th करकर A और C में divide कर दिया जाएगा तो share of B's profit till his date of death adjusted between A and C in their gaining ratio तो मुझे उमीद है कि ये आपको question समझ में आ गया, अब बिलकुल इसी तरीके से हम next question देखते हैं question number 59, जो कि बिलकुल उसी same page, page number 5.131, D.K. Goyal book, जो CBSC के accordingly issue हुई है वो मेरे पास book है, उसके accordingly देखते हैं कि हमें 59th question क्या बता रख देखे, question number 59 है, हरी, मोहन और सोहन, तीन पार्टनर्स आपको बता रखे हैं और उनकी ratio आपको 2 ratio, 2 ratio, 1 बता रखी है firm जो है, वो अपनी books close करती है, 31st March को हर साल मोहन की death हो गई है, 24 August अब देखो, month complete नहीं हुआ, in between है तो जब इस तरह से हो, तो हमें number of days calculate करने पड़ेंगे फिर proportionate profit हमें calculate करना पड़ेगा मोहन की death पर goodwill भी दे रखी है अब आपको समझाया है मैंने, कि जैसे हमने retirement के case में समझा है बिलकुल उसी तरीके से ही goodwill की treatment होगी कोई फरक नहीं है, सिरफ profit का फरक है जो हम पड़ रहे है देखो इतनी लंबी चौड़ी line लिखी हुई थी सिरफ है क्या मुद्दा कि हमने last year वाले profits के basis पर ही profit का share calculate करना है अब जो profit last year का था वो है कितना, देखो बहुती ध्यान से 31 March को हर साल close होते है मोहन की death कब हुई है, 24-8-2017 इसका मतलब मोहन 17-18 वाले session में death हुई है उसकी तो इससे पहले 31 March 17 वाला ही close हुआ है तो ये हमें last year वाला profit ही दे रखा है दो लाख, अब हमने calculate करना है कि इस साल वाला proportionate profit कितना बनेगा, हमें calculation करने के लिए का गया है, फिर necessary journal entry दोनों की, goodwill की भी और profit के share की भी हमें पास करने के लिए कही गई है तो देखे हरी, मोहन और सोहन ये तीन partners आपको बता रखे हैं, ये उनकी ratio बता रखी थी, death किसकी हुई है, मोहन की, तो मोहन को हमने यहां से erase कर दिया, मतलब मोहन की death हो गई है, तो बचा कौन कौन है, हरी और सोहन, अब मैं सबसे पहले आपसे एक चीज अगर share करना चाहू तो वो बात ये है कि क्या हरी और मोहन की new ratio हमें दे रखी थी, नहीं दे रखी थी ना, तो इसका मतलब journal entries में, अगर हम profit के share वाली accounting treatment समझें, तो journal entry में कौन सा case apply होगा, case 1, जब हमें remaining partners की नही ratio ना बता रखी हो, तो profit and loss suspense के accordingly, account debit करकर हम treatment देते हैं, तो देखो सबसे पहले मैंने थोड़े से working notes बनाई हैं, फिर उसके बाद journal entries पास की हैं, तो पहले हम जल्दी से working notes समझते हैं, देखो हमें goodwill दे रखी थी 75,000, अब ये goodwill तो सभी partners के share के accordingly होती है, तो हमें क्या करना होता है, हमें जो partner retire हो रहा हो, retirement के case में, जिस partner की death हो रह calculate करना होता है, और मोहन का share कितना है, 2 by 5, तो 2 by 5 calculate करेंगे, ये goodwill निकल आएगी मोहन की, फिर हम इसको treat करेंगे, अब इसको treat करना कैसे होता है, इसके लिए आपको समझाया हुआ है न, कि हमने existing partners, debit to deceased partner, पहले मैं retiring कहती थी थी न, लेकिन अब ये death वाला case है, तो इसमें हम deceased partner word use करेंगे, और मुढ़री और सोहन को किस ratio में debit कर देंगे, उनकी gaining ratio में, अब क्यूंकि हमें नई कोई नहीं दे रखी है, तो हम इसी को क्या मान लेंगे, उनकी new ratio मान लेंगे, लेकिन फिर से मैं कह रही हूँ, कि अगर question में specifically new ratio हमें ना दे रखी हो, मतब उन्होंने change न रहे हैं, तो उस case में हमने जब ना change की हुई हो, तो profit and loss suspense के थूवी adjustment देनी है, किस की देनी है, goodwill की नहीं कह रही हूँ, किस की देनी है, profit के share की, तो अब आप पहले profit का share समझो, कि profit कैसे निकलेगा और कितना निकलेगा, देखो, हमने profit कब तक क्या calculate करना है, जो last year, 31 2017 खतम हुआ है, वहां तक का profit तो मिला ही हुआ है मोहन को, कौन सा नहीं मिला, उसे एक April से लेकर 24 अगस्त तक जब तक वो जिंदा था, तब तक वाला share नहीं मिला, क्योंकि मोहन की death 24 अगस्त को हुई है, तो हमने इस time period का, यानि की 146 days के accordingly calculate करना है, अब कैसे calculate होगा, हमने last year के profit के basis पर calculation करनी थी, तो last year का profit है, 2 lakh, अब हम proportionate profit calculate करेंगे, 2 lakh multiply by 146 divided by 365, तो अगर इस तरह से calculation करेंगे, तो हमारे पास proportionate profit 80,000 निकलाएगा, अब फिर से, ये profit जो था, वो तीनों partners के accordingly था, तो हम सिरफ मोहन का share calculate करेंगे, and it will be 32,000, अब देखते हैं, journal entries, तो देखो, journal entries क्या होंगी, सबसे पहले तो हम goodwill को adjust करेंगे, जो हमने अभी अभी हमारे working note number 1 में calculate की थी, 30,000 की, वो मोहन की capital को credit करकर उसे दे दी जाएगी, और हरी और सोहन, क्योंकि ये दोनों ही एक तरीके से gaining partners हैं, क्योंकि ये gain कर रहे हैं, रह रहे हैं ये business में, तो इन्हें हम 2 ratio 1, क्योंकि इनका remaining share यही था न, 2, 2, 1 था, ये 2 चला गया, तो 2 और 1 बचा न, तो इसे 2 by 3 and 1 by 3, simple सी बात है, देखने पर ही बता चल रहा है, 20,000 and 10,000 ये share हरी और सोहन का निकल आएगा, बिल्कुल इसी तरीके से देखो, ये मैं already आपको समझा चुकी हूँ, तो profit and loss, suspense के accordingly, हम लोग मोहन की capital को credit कर देंगे, मतलब जो उसका profit का share बनता है, till his date of death, वो उसके capital account में adjust कर दिया जाएगा, credit कर दिया जाएगा, तो मुझे उमीद है कि आज के इस session में, जो मैंने आपको accounting treatment समझाई, वो भी आपको समझ में आई, मैं फिर से दुबारा से कह दूँ, कि accounting treatment, चाहे हम time basis के accordingly calculation करें profit की, या sales basis के accordingly calculate करें, accounting treatment यहीं रहेगी, मतलब journal entries यहीं होंगी, सिरफ calculation का फरक पड़ेगा, तो मैंने आपको आज time basis के accordingly कुछ practical questions करवाए, और उनकी साथ में accounting treatment भी करवाई, अब हम next session में sales basis को समझेंगे भी, और उसकी accounting treatments भी साथ में cover up करते हुए, कुछ numerical questions attempt करेंगे, मुझे उमीद है कि आज का session आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा, kindly जल्दी से channel को subscribe कर लीजे, अगर आपने अभी तक channel को subscribe नहीं किया है, share कीजे videos को, like कीजे videos को, do comments also, thank you so much for watching and have a nice day.